तो हेलो मेरे यारो, इस डिवाइन डीमन के पार्ट थ्री में आप लोगों का स्वागत है। तो इस एपिसोड के शुरुआत में हम देखते हैं कि हमारा हीरो कहीं लेटा होता है और अपने मन में कह रहा होता है, जब मैं अकेला था तो मुझे किसी बात की चिंता नहीं रहती थी, बस मुझे लेटने के लिए कोई जगह चाहिए थी जहां पर मैं आराम से सो सकता था और मुझे भूख लगती तो मैं शिकार करके खाना खा लेता था। फिर हमारे हीरो को मार्केट में देखते हैं और वह कह रहा होता है, चूँकि मैं अब एक छोटी उम्र से ही ऐसा रहा हूँ तो मुझे पता नहीं है कि धन किस तरीके से कमाया जाता है। आखिरकार अब मुझे इस नए लाइफ को जीना है अच्छे तरीके से, तो निश्चित तौर पे मुझे इन चीज़ों के बारे में मालूम रहना चाहिए। और फिर वह जिया की ओर देख रहा होता है और कहता है, मुझे विश्वास नहीं है कि मैं इस प्रकार के एहसास को भी फील कर सकता हूँ। और हम देखते हैं जिया पीछे मुड़ती है और हमारे हीरो का आवाज़ आता है, जिया चलो मेरे साथ। और जिया कहती है, ओ ठीक है मैं आ रही हूँ। और हमारा हीरो आगे बढ़ रहा होता है और अपने मन में कह रहा होता है, मुझे कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी धन कमाने के लिए। और जिया पीछे जाते हुए कह रही होती है, थोड़ी देर तो रुको मैं भी आ रही हूँ। और हम देखते हैं हीरो कहता है, जितनी जल्दी हो सके मुझे पैसे कमाने के तरीकों को खोजना चाहिए। फिर हमारा सीन शिफ्ट होता है, जंगल एरिया में दिखाया जाता है जहां जिया की आवाज़ आती है कि मास्टर उस ओर देखो, मैंने काफ़ी सुंदर फूल देखा है। और हम देखते हैं जिया एक मिट्टी के जगह, एक मिट्टी के ढेर में मिट्टी को हटा रही होती है, कुछ चीज़ को खोद रही होती है और ऐसा करते हुए वह कह रही होती है, मुझे वह लगभग मिल गया है, बस थोड़ी देर और वेट कर लें। और हम देखते हैं हमारा हीरो कह रहा होता है, आखिरकार तुम अचानक यहाँ पर रुक कर क्या कर रही हो, तुम किन चीज़ों को खोज रही हो। और हम देखते हैं जिया को एक फूल मिला होता है और उसे दिखाते हुए कह रही होती है कि ये देखो, मैं इस फूल को वापस अपने घर में ले जाऊंगी और वहाँ पे ले जाकर लगाऊंगी। और ये सुनकर हमारा हीरो कहता है, क्या तुम इतनी मेहनत करने वाली हो, क्या तुम ऐसा कर पाओगी? और अपने मन में हीरो कहता है कि इस फूल को देखकर लगता है कि इसे यहाँ पर किसी ने लगाया है। और हम जिया को देखते हैं जो अपनी बॉडी दिखाते हुए कह रही होती है, कोई बात नहीं, मैं काफ़ी स्ट्रांग हूँ, मैं इतना सारा काम कर सकती हूँ। और हम देखते हैं जिया पूरी दम लगाकर उस फूल के पौधे को उखाड़ रही होती है और हमारा हीरो भी उस फूल के पौधे को देखते हुए कह रहा होता है, वैसे यहाँ पर कुछ पैरों के निशान हैं, हालांकि ये जो हवेली है इसके आसपास कोई और हम दोनों के अलावा नहीं रहता है, लेकिन मुझे लग रहा है कि यहाँ पर कोई आया था जिसने इस फूल को पहले से ही बोया है, क्योंकि इसके आसपास के घास फूस भी हटाए गए हैं और ये पैरों के निशान हम दोनों में से किसी के नहीं हैं, लगता है किसी ने जानबूझकर इसे यहाँ बोया है। और हम जिया को देखते हैं जिसने उस फूल के पौधे को उखाड़ लिया होता है, जिसके साथ एक थैली भी निकली होती है। और जिया कहती है कि ब्रदर ये देखो, मैंने इससे इस काम को कर लिया है और यहाँ पर एक अजीब सी थैली भी निकली है। वो कहता है, अच्छा ठीक है, उसके अंदर जरा सा देखो कि आखिर है क्या। और जिया उस फूल के थैली को छूते हुए कहती है, मुझे इसे खोलने तो दो, मुझे आश्चर्य है कि इसके अंदर आखिरकार होगा क्या। और तभी एक बंदे की आवाज़ आती है, तुम दोनों लोगों की हिम्मत कैसे हुई मेरी चीज़ को छूने की, उस चीज को तुरंत अपने हाथों से दूर करो। और हम देखते हैं वह बंदा एक चाकू को लेकर जिया के ऊपर हमला करने के लिए आगे बढ़ जाता है ताकि वह उससे थैली को ले सके। और हम देखते हैं वह चाकू काफी तेजी के साथ जिया के पास पहुंच रहा होता है, लेकिन वो उस बंदे के हाथ को पकड़कर वहीं रोक देता है और दम लगाकर उसके हाथ से चाकू को छुड़वा देता है। और हमारा हीरो उस बंदे से कहता है, आखिरकार तुम कर क्या रहे हो और तुम हो कौन? और हम देखते हुए बंदा हमारे हीरो को देखकर कहता है कि आखिर इस आदमी के साथ दिक्कत क्या है। और हम देखते हुए अपने हाथ को छुड़ाने की कोशिश करता है, वो छुड़ा नहीं पाता है और वो उस चीज़ को फील करके कहता है, यह इतना स्ट्रोंग कैसे हो सकता है, इसके पास तो अनब्रेकेबल पावर्स मौजूद है। और हम वो को देखते हैं जो उसके हाथ को ही पकड़कर, एक ही हाथ को पकड़कर हवा में उछाल देता है पटकने के लिए। और हम देखते हैं वह बंदा चिल्लाते हुए हवा में जाता है और फिर धड़ाम से करके जमीन पर गिरता है और उसके मुंह से झाग निकलता है, वह वहीं पर बेहोश होकर ढेर हो चुका होता है। और फिर हम जिया को देखते हैं जो ये सब कुछ एक पल में होते हुए देखकर बहुत शॉक्ड होती है और अगले ही पल देखते हैं उसके हाथ से थैली छूट जाती है और वह बेहोश होकर नीचे गिरने लगती है। और उसे गिरते हुए हमारा हुओ संभाल लेता है और अपने मन में कहता है, लगता है जिया इन चीज़ों को देखकर काफ़ी शौक हो गई, जिसके वजह से यह थोड़ी सी बेहोश हो चुकी है। और फिर वह गुस्से में अपने ओहरे को निकालते हुए कहता है, मैं जानता था कि कोई इस जगह पर आया है, लेकिन मैं थोड़ा सा केयरलेस हो गया था, जिसकी वजह से उसने जिया पर हमला करने की कोशिश की। अगर जिया को चोट भी आई होती तो मैं उस आदमी को तुरंत वहीं पर मार डालता, लेकिन उसने उस इरादे से चाकू नहीं चलाया था, बस वह डरा कर उस थैली को लेना चाहता था। और फिर हमारा हीरो कहता है, उफ छोड़ो इन चीज़ों को, वह ज़रूर कोई पागल होगा। और फिर वो उस थैली को पकड़ते हुए कहता है, आखिर इस थैली के अंदर ऐसा है क्या जो उस बंदे ने चाकू के साथ हमला करने की कोशिश की। और हमारा हीरो उस थैली पर टप टप करके टच करता है, फिर उस थैली को धीरे धीरे करके खोलने लगता है। और फिर हम देखते हैं हमारा हीरो एक काफ़ी क्रूअल तरीके से मुस्कुराता है और कहता है, ओह आखिर इसके अंदर ये है। और हम देखते हैं उस बंदे को जो कि ज़मीन पर ही लेटा हुआ होता है और वो फिर जिया और उस बंदे को अपने कंधे पर उठा लेता है और वहाँ से ले जाते हुए कह रहा होता है, मुझे लगता है यह बंदा मेरे लिए काफ़ी उपयोगी होगा। फिर हमें जिया के घर को दिखाया जाता है और उस घर के अंदर हम उसी बंदे को देखते हैं जो कि लेटा हुआ होता है बेड पे। और फिर अचानक उसे धीरे धीरे करके होश आ रहा होता है और वो अचानक उठते हुए कहता है, आखिर मैं हूँ कहाँ पे। और फिर हम उस तक आवाज़ आती है, क्या तुम जाग रहे हो? और हम देखते हैं वहाँ पे हुओ पहुँच चुका होता है। वो बंदा कहता है, ये तो तुम हो। और हम देखते हैं हमारा हीरो कहता है, मैं हूँ हुओ डान। और हम देखते हुए वो हमारा हीरो अपना नाम बताता है और काफ़ी अजीब तरीके से उसे घूर रहा होता है। और उसे इस तरीके से घूरते हुए देखकर वो बंदा कहता है कि आखिर उसकी आंखों के साथ दिक्कत क्या है, वो इतनी कूल कैसे हो सकती है। हालांकि मैं खतरे को पहले ही अनुभव कर सकता हूँ और इसके आंखों को देखकर मुझे ऐसा महसूस हो रहा है जैसे इसने कई खून की नदियां बहाई हों, बस उनकी आंखों को देखने मात्र से मुझे डर का एहसास हो रहा है। देखते हुए कहता है कि आखिरकार तुम इस इलाके में क्या कर रहे थे और तुमने उस समय जिया पर हमला करने की कोशिश क्यों की।
और मैं तुम्हें उसी वक्त मार डालना चाहता था, लेकिन फिर मैंने अपना मन बदल लिया। आखिर बता सकते हो मैंने ऐसा क्यों किया? और हम देखते हैं वो बंदा कहता है क्या तुमने अपना मन बदल लिया, मुझे तो यकीन नहीं हो रहा है, मैं नहीं जानता हूँ। फिर हम देखते हैं हमारा हीरो उसके सामने बैठते हुए कहता है कि वो कुछ लोग कहते हैं कि हर किसी के जीवन का कोई ना कोई कीमत होता है। मैं सोच रहा हूँ आखिर तुम्हारे जीवन का कितना मूल्य होगा, तुम्हारे लाइफ का। और हम देखते हैं सुनकर वो बंदा कहता है ओ मेरे लाइफ का कीमत तो एक मिलियन के आसपास होगा। हम देखते हैं हमारा हीरो उसे देखते हुए कहता है अच्छा तुमको लगता है तुम काफ़ी कीमती हो। और हम देखते हैं फिर वो बंदा अपने शकल को घुमाते हुए कहता है क्या तुम्हें नहीं लगता मैं कीमती हूँ, लेकिन मैं बहुत ही काम का आदमी हूँ, मेरे पास काफ़ी स्किल है। और वो कहता है कि हम्म ऐसा लगता तो है। फिर हम देखते हैं हमारा हीरो का आवाज़ आता है उस बंदे तक कि लेकिन मुझे तुमको देखकर ऐसा महसूस होता है कि तुम एक छोटे से चोर हो जो इधर उधर घूमते रहते हो। ये सुनकर वो बंदा रो रहा होता है। और फिर वो कहता है कि हालांकि प्रत्येक व्यक्ति अपना मूल्य स्वयं निर्धारित करता है, चूँकि तुमने यहाँ पर अपनी इतनी अधिक कीमत बताई है तो मुझे लगता है तुम्हें अपने क्षमताओं पर, अपने स्किल पर काफ़ी भरोसा होगा। और वो हंसते हुए कहता है, मुस्कुराते हुए, उस स्थिति में जबकि आपकी कीमत एक मिलियन है तो मैं तुम्हें बता दूं कि तुमने जिया पर हमला की जिसकी कीमत तुमसे कई गुना अधिक है, उसकी कीमत फाइव मिलियन कॉइन्स है। और ये सुनकर वो बंदा हैरान हो जाता है और कहता है क्या फाइव मिलियन कुछ ज़्यादा कीमती नहीं है? और वो उसे घूर कर देखते हुए एक अजीब से डार्क लुक देते हुए कहता है यदि तुम अपने जीवन को बचाना चाहते हो तो तुम्हें इतनी सारी धन संपत्ति को चुकाना होगा, तभी तुम यहाँ से जीवित जा सकते हो। इसके बाद हम देखते हैं कि हमारा सीन शिफ्ट होता है और हमें कई सारी लड़कियों को दिखाया जाता है जिन्होंने अपने हाथों में खाना ले रखा होता है और उन लोग कह रहे होते हैं ओ माय गवर्नर प्लीज़ आप इन सभी चीज़ों को एक बार टेस्ट करके देखें, आप तो बहुत ही मेहनती हैं, प्लीज़ एक बार हमारे लिए इसे ट्राई करें। और हम गवर्नर को देखते हैं जो कि फुल पोज देते हुए कह रहा होता है ओह प्लीज़ मैं तुम सभी लोगों के बातों को एक्सेप्ट करता हूँ, लेकिन अभी मेरे पास और भी बाकी काम पड़े हुए हैं, इसलिए मैं अभी जाने वाला हूँ। और हम देखते हैं गवर्नर गेट लगा के अंदर चला जाता है और बाहर से दो सर्वेंट कह रही होती हैं कि वाह कितने कूल हैं हमारे गवर्नर जी। और हम इधर देखते हैं गवर्नर जी की हालत जो कि गेट लगाकर अपने माथे को पकड़कर कहता है नहीं यार मैं कहाँ कौन सी मुसीबत में फंस गया। और वो एक सीरियस फेस बताते हुए कहता है यह बहुत ही बड़ा बर्डन है, बहुत ही बड़ा बर्डन जिसे मैं नहीं सह पा रहा हूँ। और हम देखते हैं वह नीचे ज़मीन पर बैठ जाता है और कहता है कि यहाँ के सभी लोगों को लग रहा है कि मैंने ही उस डाकू को मारा है, जिसकी वजह से मैं उन सभी लोगों के नज़रों में एक अलग ही व्यक्ति बन चुका हूँ, मैं उन लोगों के लिए हीरो बन चुका हूँ, लेकिन ये चीज़ें मैंने नहीं की हैं। और ख़ास करके यह तो बहुत ही कम है कि लोग मुझे हीरो मान रहे हैं। इसके अलावे जो कि शाही फैमिली के लोग हैं वे तो और भी ज़्यादा मुझे कई सारे काम सौंपे जा रहे हैं। उन्होंने एक काम दिया है जहाँ पर हम देखते हैं कि मुच्छड़ वाला बंदा कह रहा होता है कि हमारे पैलेस से एक गोल्डन बुद्धा गायब हो चुका है। और हमें दिखाया जाता है गोल्डन बुद्धा को और बताया जाता है कि यह एक बहुत ही माहिर चोर ने इसे चोरी कर लिया है। और हम देखते हैं इधर कोई बंदा गवर्नर से कह रहा होता है कि चूँकि आप इन मामलों को गोपनीय रखिएगा, इसलिए मैं आपके पास आया हूँ और मुझे उम्मीद है क्योंकि आप उस जैसे बेकसांग जैसे डाकू को पकड़ सकते हैं तो आपके लिए इस जैसे चोर को भी पकड़ना कोई मुश्किल की बात नहीं होगी, मैं आशा करता हूँ। और हम देखते हैं गवर्नर भी हंसते हुए कह रहा था, ओ ऐसी बात है, ठीक है ठीक है, मैं ट्राई करूँगा उस चोर को पकड़ने का। और हम देखते हैं वो बंदा बहुत ही तिरछे नज़र से देखते हुए कह रहा होता है, मुझे यह यकीन है कि आप इस काम को ज़रूर ही आसानी तरीके से कर सकते हैं। फिर हम देखते हैं गवर्नर को जो अपने माथे को पकड़कर कह रहा होता है कि डैम, आखिर वो कमीना चोर कौन था जिसने इस तरीके से चोरी की और यहाँ पर लोगों को भी पता चल गया। उसे इस प्रकार से चोरी करनी चाहिए थी ताकि पैलेस के लोगों को पता भी ना चले। मैं किस मुसीबत में फंस चुका हूँ, आखिर इस अर्थ एंड हेवन में इस जैसा मूर्ख चोर आया कहाँ से। और हम इधर हमारे चोर बाबू को देखते हैं जिनकी काफ़ी अच्छी खासी धुलाई हुई होती है और वे अपने हाथों में पकड़कर झाड़ू मार रहे होते हैं और वे कह रहे होते हैं कि हेवन ने मुझे कितनी सारी कठिनाइयाँ पहले से दे रखी हैं और अब एक और मुसीबत मेरे पल्ले पड़ चुकी है। और वह हमें बताता है कल रात की बात, जहाँ पर हम कल रात के सीन को देखते हैं जहाँ वह सोते हुए भी डर रहा होता है और कह रहा होता है, पाँच मिलियन सिक्के, आखिरकार मैं उन चीज़ों को कहाँ से लाऊंगा और किस प्रकार से इस व्यक्ति को चुकाऊंगा। इसके अलावे मैं अगर ज़िंदगी भर भी चोरी करता हूँ तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा एक मिलियन या दो मिलियन ही इकट्ठा कर पाऊँगा, लेकिन इसने मुझसे पाँच मिलियन मांगा है। और वह हमारे हुओ को याद कर रहा होता है और उसे देखते हुए वह कह रहा था कि अगर मैं इसके नज़रों को देखूं तो मुझे इसकी बातें बिल्कुल भी मजाक नहीं लग रही हैं। अगर मेरे पास पैसे नहीं रहे तो यह मुझे मार डालेगा। और वह उससे कह रहा होता है हुओ से कि प्लीज़ मुझे कुछ समय दे दे, मैं आपके पैसों को चुका दूंगा। और हम देखते हैं वह अपने घुटने पर आ जाता है, अपने हाथ को ज़मीन पर रख के, और हमारे हीरो के सामने माथा टेक कर कह रहा होता है कि मुझ पर विश्वास करें, बस मुझे एक और मौका दे दे, मैं आपके पैसों को ज़रूर ही चुका दूंगा। और हम देखते हैं वह परेशान होते हुए दांत को पीसते हुए कह रहा था, मैं आपके पैसों को चुकाने के लिए कुछ भी करूंगा, मुझे सफाई, कपड़ा धोना, खाना बनाना, ये सभी चीज़ें आती हैं। और हम हुओ को देखते हैं जो कि उसे घूर कर देख रहा होता है और वह बंदा वहीं पे माथे टेके हुए होता है और अपने मन में कह रहा होता है, इसकी नज़रें बहुत खतरनाक है और इसकी बातें भी, और मुझे ऐसा महसूस हो रहा है कि अगर मैंने इनके बातों को नहीं माना तो यह मुझे एक पल में मार डालेगा और इसके बारे में सोचेगा भी नहीं। मुझे अभी के लिए केवल इसी के बातों को फॉलो करना चाहिए। और हम हुओ को भी देखते हैं जो कि अपने मन में सोच रहा होता है कि अगली बार मैंने जिया के लिए खाना बनाया था तो वह काफ़ी जल गया था, जिसकी वजह से जिया ने कहा था कि मुझे भूख नहीं है, मैं नहीं खाऊंगी। और हम देखते हैं फिर इन चीज़ों को सोचने के बाद हम देखते हैं उस चर तक आवाज़ आती है हुओ की कि अगर तुम हमारे पैसे को चुका देते हो कि तुम जो तुम्हारा सामान मेरे पास है वो थैला मैं उसे लौटा दूंगा जब तुम अपने पैसों को चुका दोगे। यदि तुम इसका भुगतान करना चाहो तो तुम्हें यहाँ पर उस रकम को चुकाने तक यहाँ पर काम करना होगा जैसा कि तुमने कहा है। और वह अपने मन में कह रहा होता है कि यह भ्रष्टाचार घोटालाबाज यह सब कुछ मेरे चीज़ों को रखना चाहता है तब तक के लिए जब तक कि मैं इसके पैसों को चुका ना दूं। और फिर वह अपने मन में कहता है कि कोई बात नहीं, मुझे बस एक समय चाहिए, उसके बाद मैं इस संकट से निकल जाऊंगा। फिर हमें अभी प्रेजेंट का सीन दिखाया जाता है जहां पर वह बंदा झाड़ू मार रहा होता है और वह झाड़ू मारते हुए बताता है कि इस तरह से मेरा गुलामी करते हुए एक हफ्ता बीत चुका है और मुझे लगातार काम पर काम दिए जा रहे हैं। और हम जिया को देखते हैं जो कि उसे पीछे से देख रही होती है और उसे उस नोटिस करके वो बंदा कहता है कि पर यह सब कुछ इस मोटे से बच्चे की वजह से हुआ है। अगर यह उस चीज़ को नहीं उखाड़ती मेरे फूल को और मेरे थैले को नहीं पकड़ती तो मैं इतने बड़े मुसीबत में नहीं पकड़ पड़ता। और हम देखते हैं जिया काफ़ी मासूम तरीके से उसे देख रही होती है और वह बंदा अपने मन में कह रहा होता है अभी भी कि मैं इतने बड़े कर्ज में सिर्फ एक बच्चे के चक्कर में फंस चुका हूँ। और वह फिर कहता है कि मेरे पास ज़्यादा समय नहीं बचा है क्योंकि जो कि ब्लैक मार्केट में जैसा कि मैंने वादा किया था मुझे समय के साथ उस गोल्डन बुद्धे को वहाँ पर लेकर बेचना ही होगा। अगर मुझे सावधानी नहीं बरती तो इससे मेरी जान भी जोखिम में आ सकती है। मैंने बड़ी मुश्किल से उस बुद्धे को चुराया है, उस गोल्डन बुद्धे को, मुझे उसे बेचना होगा। फिर हमारा सीन शिफ्ट होता है और हमें कई सारे डिशेस को दिखाया जाता है टेबल पर सजाया हुआ और उन सभी डिश को देखकर हम देखते हैं जिया के मुंह से लार टपक रहा होता है और उसकी आंखें चमक रही होती हैं। और फिर फिर हम देखते हैं हुओ कह रहा होता है जिया से कि थोड़ा सा आराम आराम से खाओ। और वह कहता है कि तुम्हारे पास तो काफ़ी अच्छे स्किल हैं, यह काफ़ी अच्छी चीज़ें दिख रही हैं। और हम देखते हैं सुनकर चोर कहता है हाँ हाँ बिल्कुल, ये मैंने अपने मनपसंद चीज़ें बनाई हैं जो कि बच्चे को अधिकतर पसंद होती हैं। और हम देखते हैं कि हमारा हीरो कहता है कि खाते हुए हाँ ये अच्छा है, यह तुम्हारे चोर वाले काम से तो काफ़ी अच्छा है, आखिर तुमने इस प्रोफेशन को क्यों चुना है। और हम देखते हैं सुनकर कहता है ओह आपका धन्यवाद मेरी तारीफ करने के लिए। और वह एक आंख से देखते हुए अपने मन में कहता है कमीने तुझे क्या लगता है मुझे सिर्फ चोरी करना ही आता है। और फिर वह कहता है कि मुझे उस वस्तु का पता चल चुका है मेरे पोटली का कि वह कहाँ है, अब मुझे केवल सही समय का पता लगाना होगा जब मैं इस जगह से भाग सकूँ अपने चीज़ को लेकर। उसके बाद वो कहता है कि जिया क्या तुमको एक कहावत मालूम है, आज मैं तुम्हें एक कहावत सुनाता हूँ। हम जिया को देखते हैं जो खाते हुए उसकी ओर देखती है और वो कहता है कि एक कहावत है कि जो बेटा वो कुंग है वह चाहे कितनी बार भी पुनर्जन्म क्यों ना ले ले, वह हमेशा बुद्धा के हथेलियों से ही खेला जाता है।
ये सुनकर जिया कहती, ओ बुद्धा के हाथ। और हुओ की आवाज़ उस चोर तक भी पहुंचती है कि मुझे यकीन है कि इसका, इस कहावत का मतलब तुम जानते होगे, है ना। और हम देखते हैं सुनकर चोर कहता है हाँ हाँ बिल्कुल मैं जानता हूँ। और राइटर ने उसके तरफ डिनोट किया हुआ होता है कि यही वो बेचारा बेटा है जो बुद्धा के हाथों में हमेशा खेला जाता है। और वह चोर अपने मन में कह रहा होता है, क्या तुम्हें पता है कि अगर मुझे वह गोल्डन बुद्धा मिल जाए तो मैं इस बुद्धा के हाथों से बचकर निकल सकता हूँ। फिर कुछ देर बाद का हमें सीन दिखाया जाता है जहाँ पर वह बंदा एक पोछे वाले कपड़े को मचोड़ रहा होता है और वह मचोड़ते हुए पोछा लगाते हुए कह रहा होता है, हाय रे मेरी ज़िंदगी, आखिर यह किस तरीके के बन चुकी है। मैं ऐसा व्यक्ति नहीं हूँ जो सिर्फ सफाई और कपड़े धोने के लिए बना हूँ। और फिर हम देखते हुए चूल्हा फूक रहा होता है और कहता है, मैं अब तक का सबसे महान चोर हूँ, मैं वो हूँ जो पैलेस के अंदर जाकर चोरी करके आसानी से चीज़ों को बाहर निकाल सकता हूँ। फिर खाना बनाते हुए कह रहा होता है, आखिर मैं इन छोटे मोटे चोरों की तुलना भी अपने आप से नहीं कर सकता हूँ, आखिर मैं इन सामानों में, इन चीज़ों में कैसे पड़ गया। और हम देखते हुए बर्तन धो रहा होता है और कहता है, अगर मैं भागने का फैसला करता हूँ तो इस पूरी दुनिया में ऐसा कोई नहीं है जो मुझे पकड़ सके। और फिर हम देखते हुए कपड़े को फेंकते हुए दीवार में कहता है, डैम it, आखिर मैं यहाँ पर कर क्या रहा हूँ और ये कब तक करना होगा, या वह नहीं है जो मुझे करना चाहिए। मैं इस बंदे के लिए सब कुछ अपना क्यों दे रहा हूँ, सारा जोर क्यों लगा रहा हूँ, क्यों मैं इन कामों को कर रहा हूँ। और फिर वह अपने दांत को काटते हुए कहता है कि जब तक मैंने उस ब्लैक मार्केट में जो समय दिया था उस समय को बीते हुए तीन दिन हो चुके हैं, अब मुझे डर है कि वे लोग अब मुझे खोजना चालू कर देंगे। और फिर वह हुओ को याद करते हुए कहता है, जाहिर तौर पर अगर मैं इस हवेली में छिपा रहता हूँ तो मैं उनके द्वारा नहीं पकड़ा जाऊँगा, और भले ही पकड़ा भी गया हूँ तो मुझे चिंता नहीं है उसके रहते हुए। और वह सपने देखते हुए कहता है कि मैं एक इस प्रकार का चोर हूँ जो चीज़ों को चुराता है और दूसरे जगह पर बेचकर आरामदायक ज़िंदगी जीता है, मैं किसी के पीछे काम करने वाला बंदा नहीं हूँ। और हम फिर देखते हैं उस चोर को आवाज़ आती है कि क्या तुम यहाँ पर हो। और हम देखते हैं तभी यह सुनकर वह चोर भागते हुए कहता है कि यस यंग मास्टर, मैं यहाँ पर हूँ, आप बोलिए क्या कहना चाहते हैं। वो कहता है कि मैं जिया के साथ मछली पकड़ने का विचार सोच रहा हूँ, हम थोड़ी देर के लिए बाहर जाएंगे, इसलिए इस घर का ख्याल तब तक तुम रखना। ये सुनकर वह हैरान हो जाता है और अपने मन में कहता है, यह तो एक अपॉर्चुनिटी है जिसे मैं कितने समय से ढूंढ रहा था। और वो जिया हुओ की ओर देखते हुए कह रहा होता है, ऐसा लगता है कि कई दिनों तक इन्होंने अच्छे खाने को टेस्ट किया और उसके बाद अब ये इसने अपने गार्ड को डाउन कर लिया है, यह मेरे लिए एक बहुत ही बढ़िया अवसर है, मैं इसे प्राप्त करना चाहता हूँ। और वह कहता है, मैं समझ गया मास्टर, चिंता मत करें, आपके आते तक मैं इस घर की सफाई कर दूंगा अच्छे तरीके से। और हम देखते हैं वो उसे कहता है कि मैंने तुमसे पहले भी कहा था कि मत भूलना कि जो बेटा है वह हमेशा बुद्धा के हाथों में रहता है और तुमने यहाँ से भागने की कोशिश की तो मैं तुम्हें जो तुम्हारी पेनल्टी है फाइव मिलियन मैं उसे दुगुना कर दूंगा। देखते हैं सुनकर चोर कहता है कि आप किस तरीके के बातें कर रहे हैं, मैं कभी भी आपके शब्दों के विरोध नहीं जाऊंगा, मैं कभी भी आपके बातों को टाल नहीं सकता हूं। और हम देखते हैं उस तक आवाज़ आती है कि मुझे आपके भागने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन तुम भागते हो तो तुम साफ साफ देख पाओगे कि जो बेटा वुकुंग है वह बुद्धे की हथेली से किस प्रकार से खेला जाता है। ये सुनकर वह हंसते हुए कह रहा होता है हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और फिर हम देखते हुए लोग बाहर जा रहे होते हैं और वह चोर अपने मन में कह रहा होता है अब फिर मिलते हैं। अंततः ये लोग बाहर चल ही गए। और हम देखते हुए बाहर में होते हैं और वह अभी चोर सोच रहा होता है अब हमेशा के लिए तुम लोगों से अलविदा। और फिर हमें वो सीन दिखाया जाता है जहाँ पर जिया और हुओ मछली पकड़ने के लिए जाने वाले हैं और जिया वहाँ पर पहुँच चुकी होती है और वह कह रही होती है ब्रदर आखिर हम अचानक से मछली पकड़ने क्यों आए हैं, हमारे पास तो खाने के कई सारी चीज़ें पड़े हुए हैं। और हम देखते हुए को जो कि डंडा से एक लाइन खींचते हुए कह रहा होता है यह कुछ भी नहीं है, बस बस हमें कभी-कभी बाहर आना चाहिए। और हम देखते हैं कि हुओ ने जिया के चारों तरफ गोल घेरा बना दिया होता है और वह कह रहा होता है मछली पकड़ना जारी रखना, मुझे एक ज़रूरी काम है। ये सुनकर जिया कहती है क्या तुम जल्दी वापस आओगे अपने काम को करके? वो कहता है हाँ बिल्कुल मैं जल्दी आऊँगा। और जिया खड़ी हो जाती है और वह खुश होते हुए कहती है ठीक है, मुझे बस इस गोल घेरे के अंदर ही रहना है और मछलियाँ पकड़ना है। और ये सुनकर हुओ कहता है हाँ हाँ बिल्कुल, तुम तो बहुत ही स्मार्ट बच्ची हो। और वह अपने मन में कह रहा होता है मुझने यहाँ पर एक फॉर्मेशन बना दिया है ताकि जंगली जानवरों से जिया बची रह सके। और हम देखते हैं फिर जिया तक आवाज़ आती है मैं जल्दी वापस आऊँगा। जिया पलट कर कहती है ठीक है, तब तक जिया मछली पकड़ेगी। और इन बातों को सुनकर हमारा हुओ मुस्कुराते हुए कहता है मैं इसी की राह देख रहा था इन पलों की, ठीक है अब मैं अपने काम को करके आता हूँ। और हम फिर हमारे हीरो को देखते हैं जो कि गवर्नर के पीछे खड़ा हो जाता है क्योंकि वह गवर्नर के पास गया है। गवर्नर अपने माथे को पकड़कर कह रहा होता है कि मैं क्या करूं, मैं वो नहीं था जिसने बेकसान को पकड़ा था, तो मैं आखिरकार उस चोर को किस प्रकार से पकड़ूंगा। और हम देखते हैं हमारे हीरो को जो कि कुछ सोच रहा होता है उनकी बातों को सुनकर, और गवर्नर की आवाज़ आ रही होती है कि सचमुच में यह बहुत ही बड़ा बर्डन है। वो कहता है ओ ऐसी बात है क्या? ये सुनकर वो गवर्नर पीछे पलटता है और देख के हैरान होते हुए कहता है यह तो आप हैं। फिर हम देखते हैं वो कहता है कि मेरे पास तुम्हारे लिए एक अवसर है, क्या तुम इसे करना चाहोगे, एक मामला है यार। उसके बाद सीन शिफ्ट होकर हम देखते हैं जो कि बहुत ही तेज़ी से भागते हुए कह रहा होता है कि अब मुझे जल्द से जल्द वहां पर पहुंच जाना चाहिए अपने चीज़ को बेचने के लिए। उसके बाद हमें घर का सीन दिखाया जाता है जहां पर हमें बुद्धा के गोल्डन बुद्धा को रखा हुआ दिखाया जाता है। और कोई कह रहा होता है मैं इससे छुटकारा पाना चाहता हूं, क्या तुम इसे खरीदने वाले हो कि नहीं। और हम देखते हैं एक बंदा उस चीज़ को देखकर कह रहा होता है अच्छा तो है ये, लेकिन मैं इसके लिए केवल दो सौ नांगयांग कॉइन्स दूंगा, इससे अधिक नहीं, क्योंकि इसे बेचना भी काफ़ी मुश्किल का काम होगा। ये सुनकर चोर कहता है कि हाँ क्यों नहीं, बिल्कुल बेशक तुम इसे बेच सकते हो, मैं इतनी राशि से खुश हूँ। और फिर वह कहता है लेकिन मैं तुमसे कुछ कहना चाहता हूँ। और वो व्यापारी मुस्कुराते हुए कहता है कि आखिरकार तुम इस तरीके के चोरी को करने के बाद जिंदा रहने में आखिर कामयाब कैसे हो गए। और ये सुनकर चोर मुस्कुराते हुए कहता है कि यह तुम्हारा काम का चीज़ नहीं है। और हम देखते हैं वह व्यापारी उसके थैले को लेते हुए कहता है कि सावधान हो जाओ, क्योंकि जो बेक सांग गिरफ्तार हो चुका है वह डाकू, और हमें पता चला है कि गवर्नर काफ़ी काफ़ी पावरफुल और शातिर भी है, तुम्हें काफ़ी ख्याल रखना होगा। और फिर हम देखते हैं चोर बताता है कि हाँ बिल्कुल, यही कारण है कि चीज़ें उल्टी हो चुकी हैं, क्योंकि वह हुन्नान सिटी के हुन्नान सिटी में वह शासन करता था एक शक्तिशाली डाकू के रूप में, लेकिन उसे उस गवर्नर के द्वारा पकड़ गए पकड़ा पकड़ लिया गया। इसकी वजह से ऐसी चर्चा हो रही है कि गवर्नर अब मेन फॉर्म में आ चुका है, कोर में आ चुका है। और फिर वह चोर हंसते हुए कहता है कि मैं समझता हूँ, चिंता मत करो, अगर मैं पकड़ा भी गया तो किसी भी तरीके से तुम्हारे नाम को नहीं बताऊंगा। यह सुनकर वह कहता है ओह ऐसा है तो मुझे चिंता की बात नहीं है। और फिर हम देखते हैं वहाँ कई सारे लोग दौड़ते हुए आ रहे होते हैं और वे लोग गेट खोलकर कहते हैं कि मास्टर वहाँ पर कोई समस्या हो चुकी है। ये सुनकर वह व्यापारी खड़ा होते हुए कहता है क्या आखिरकार क्या चल रहा है यहाँ पे। और हम देखते हैं उनका सर्वेंट कह रहा होता है यहाँ पर कई सारे ऑफिसर आ चुके हैं और हमें घेर लिया है। और हम बाहर का सीन देखते हैं जहाँ पर कई सारे ऑफिसर आ चुके होते हैं और उनके घर के मेन गेट को घेर कर रखा हुआ होता है। और फिर उस व्यापारी तक आवाज़ आती है कि ऐसा लगता है कि किसी ने हमारे अड्डे के बारे में किसी को जानकारी दे दी है। ये सुनकर वह व्यापारी कहता है आखिरकार वो कौन है गद्दार। और फिर हम देखते हैं कि वह साइड में देखता है और हैरान हो जाता है। और हम देखते हैं कि चोर जो था वह उसके बटुए को लेकर वहाँ पर चढ़ चुका होता है और कहता है हम फिर मिलेंगे, फिर मिलता हूँ किसी राह पे। और ये सुनकर वह कहता है कमीने तू कहाँ जा रहा है, रुक जा, तू मुझे लेकर मुझे अकेले फंसा कर नहीं जा सकता है। और हम देखते हैं उसके हाथ में उसी बंदे का बटुआ होता है और उसने वहाँ पर उसके गोल्डन बुद्धा को छोड़ दिया है। और हम देखते हैं वहाँ से वह जंप लगा देता है और वह बंदा कह रहा होता है कि कमीने आखिर तू क्या बकवास करते हुए जा रहा है। और हम देखते हैं वह नीचे उतर रहा होता है और उसने कहा था कि मैं शुभकामनाएं देता हूँ कि तुम्हारा भाग्य बहुत ही अच्छा होगा और तुम गवर्नर के हाथों से बच जाओगे। और हमें गोल्डन बुद्धा को दिखाया जाता है और फिर गवर्नर को दिखाया जाता है जो कि कह रहा था ओहो तो आखिरकार ये है बुद्धा का प्रतिमा। और हम पीछे उस व्यापारी को देखते हैं जो कह रहा होता है मैंने तुमसे कहा कि मुझे जाने दो। और फिर हम देखते हैं कि उस तक गवर्नर तक आवाज़ आती है डैम मुझे बताओ आखिर इसके बारे में तुम्हें किसने बताया। और गवर्नर कहता है तुम्हें ये जानने की ज़रूरत नहीं है। और ये सुनकर व्यापारी कहता है मैं इसे आसानी से नहीं जाने दूंगा मदरफकर, मैं तुम्हें इतनी आसानी से इन चीज़ों को ख़त्म नहीं करने दूंगा। और हम देखते हैं उस बंदे को बांधा जा रहा होता है और गवर्नर उससे कहता है कि तुमने जो हमारे पैलेस है वहाँ से मूर्ति चुराने का अपराध किया है, इसलिए तुम इस मामले से इतनी आसानी से बाहर नहीं जाने वाले हो। और गवर्नर अपने मन में कहता है, यह सच में है, आखिरकार मैंने इस वो कीमती वस्तु को ढूंढ लिया। यह इस प्रकार की चीज़ नहीं थी जिसे मैं इतने स्मार्ट तरीके से प्राप्त कर सकता था, लेकिन इसके बारे में मुझे उस बंदे ने जानकारी दी। आखिर उसे इस गोल्डन बुद्धा के बारे में पता कैसे चला? अब मैं इस चीज़ को लेकर एम्परर को देता हूँ तो मुझे कई सारे उपाधियाँ तो मिलेंगी ही, साथ में एम्परर के नज़र में मेरा विश्वास भी बढ़ेगा। मैंने बिना सोचे समझे उसके बातों का पालन किया, जिसके वजह से मुझे एक असली चीज़ मिल पाई। और फिर वह कहता है कि वह आदमी आखिरकार है कौन? खैर मामला जो भी हो, लेकिन यह काफ़ी अद्भुत है, इंटरेस्टिंग है, इसलिए मुझे इन चीज़ों के बारे में तुलना करने की आवश्यकता नहीं है। फिर हमारा सीन शिफ्ट होता है, हमें किसी एरिया का जगह दिखाया जाता है और हम देखते हैं हमारे चोर के पीछे कई सारे सैनिक पड़े हुए होते हैं और वे कह रहे होते हैं पीछा करो, भागते रहो, उस चोर को भागने मत देना। और चोर कह रहा होता है डैम डैम, आखिर ये कमीने क्या खाते हैं, मेरे पीछे क्यों पड़े हुए इतना ज़्यादा हाथ धो के, मैंने तो वहाँ पे बुद्धा की मूर्ति छोड़ भी दी है। और वह पीछे पलट कर कहता है वैसे ये कमीने कितने दृढ़ संकल्पी हैं जो इतना मन लगाकर मेरा पीछा कर रहे हैं। और वह फिर अपने मन में इमेजिन करते हुए कहता है अगर मैं इनके हाथों से पकड़ा गया तो ना जाने मुझे किस तरीके से टुकड़े टुकड़े किए जाएंगे और कितनी बार फांसी दी जाएगी, इसके बावजूद भी ये मुझे छोड़ेंगे नहीं। बस वह भागते हुए कह रहा होता है बस और थोड़ी दूर अधिक बची है। और फिर वह जंगल की ओर भाग रहा होता है और कहता है मुझे यहाँ के चट्टानों के एरिया में जाना चाहिए ताकि मैं इनसे छुप कर भाग सकूँ। और हम देखते हैं फिर हमें चट्टान वाली एरिया दिखाई जाती है जहाँ पर वह बंदा हाँफ रहा होता है, जहाँ पर हाँफने की आवाज़ आ रही होती है और चोर एक पत्थर को पकड़कर टिकाए हुए होता है और काफ़ी ज़ोर ज़ोर से हाँफ रहा होता है, वह बहुत ही थक चुका होता है। और हम उस फेस को देखते हैं जो कि पसीने से भीग चुका होता है और वह कहता है सचमुच यह बहुत मुश्किल काम है, मैंने बड़ी मुश्किल से उन लोगों को चकमा दिया है। और और हम देखते हैं उसके सामने वो बैठा हुआ होता है और कहता है मैं तुम्हारा कितने देर से इंतजार कर रहा था यार, तुम तो मेरे उम्मीद से काफ़ी लेट हो। ये सुनकर वो चिल्ला पड़ता है, कहता है क्या आखिरकार तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो? और वो डर के मारे पीछे गिर जाता है और कहता है ऐसा कैसे हो सकता है, तुम यहाँ पे क्यों हो? और ये सुनकर हुओ कहता है तुम्हारा मतलब क्या है, मैं यहाँ कैसे नहीं हो सकता हूँ, आखिर ये सब कुछ खेल तो मेरा ही है। और वो ये मुस्कुराते हुए कहता है कि क्या मैंने तुम्हें नहीं बताया था कि जो बेटा वुकोंग है वो हमेशा बुद्धा के हाथों के द्वारा ही खेला जाता है। ये सुनकर वह बंदा हैरान हो जाता है और कहता है आखिर यह क्या क्या रहा है। और हम देखते हैं उसके पीछे जो खाली एरिया होता है और वह कहता है कि नहीं, मैं कभी भी तुम्हें रे हाथों से पकड़ा नहीं जा सकता हूँ। और हम देखते हैं वह क्लिप से सीधे जंप लगा देता है और कहता है कि ऐसी जगह पर मुझे पकड़ना बिल्कुल भी आसान नहीं होने वाला है तुम्हारे लिए। और हम देखते हैं वह जंप लगाते हुए मुस्कुराते हुए कह रहा होता है कि मैं कभी भी पकड़ा नहीं जाऊंगा, तुम क्योंकि एक बड़े बेवकूफ़ हो। ये सुनकर हुओ काफ़ी अजीब तरीके से मुस्कुरा रहा होता है उसे देख देख कर। और हम देखते हैं वह बंदा गुड़कनियाँ खाते हुए पलटते हुए उस चोटी से गिर रहा होता है और गिरते हुए अपने मन में कह रहा होता है कि मैं ज़मीन को छूते ही यहाँ से तुरंत बहुत ही तेज़ी से जंगल की ओर भाग जाऊँगा। और हम देखते हुए उससे पहले ही वहाँ नीचे पहुँच चुका होता है और वह बंदा के ज़मीन को छूने से पहले ही वो उसके पैर को पकड़ कर टांग लेता है और वह चोर कहता है, आखिरकार ये क्या हुआ? और हम देखते हैं कि वह टंगा हुआ होता है हुओ के हाथों में और हुओ कहता है कि चट्टान से नीचे गिरते समय तुम्हें थोड़ा सा सावधान रहना चाहिए था यार, तुम्हारे तो सारे कपड़े फट गए हैं। ये सुनकर उस चोर की पसीने छूट जाते हैं और फिर वह अपने हाथ पैर को छुड़ाते हुए बहुत ही तेज़ी से आगे की ओर भागने लगता है और भागते हुए कह रहा होता है कि डैम, आखिरकार उसके साथ क्या गलत है, वह कब नीचे आया। और हम देखते हैं वह इसी तरह से भागते हुए एक बोट वाले एरिया में जाता है जहाँ पर बोट पे पहले से ही हुओ बैठा हुआ होता है। फिर वह भागते हुए किसी अस्तबल की ओर जाता है जहाँ पर घोड़ा उसका शर्ट खा रहा होता है और वहाँ पर भी हुओ पहुँच चुका होता है अपने घोड़े पर। और फिर हम देखते हुए किसी गुफा के अंदर जाकर छुपता है तो वो उस गुफा के ऊपर ही लटका हुआ होता है और वह चोर कह रहा होता है कि आखिरकार मैं जहाँ भी जाता हूँ आ ही जाता है। और हम देखते हैं उसे इसी तरह भगाते भगाते शाम हो चुका होता है और वह कह रहा होता है वह हर जगह पर कैसे मौजूद हो सकता है मुझसे पहले। और हम देखते हैं वह काफ़ी थक कर नीचे बैठ चुका होता है और वो उसके सामने खड़ा होता है और कहता है, क्या मैंने तुम्हें नहीं कहा था तुम मेरे हथेलियों की कठपुतली हो, तुम मुझसे कभी भी बचकर नहीं भाग सकते हो। और वह कह रहा होता है डैम। और वो उसे कहता है कि जैसा कि मैंने वादा किया था, भागने की वजह से अब तुम्हारा जो कर्ज पाँच मिलियन का था वह बढ़कर अब दस मिलियन हो चुका है। हम देखते हैं ये सुनकर वह चोर रोने लगता है और उस तक आवाज़ आती है, भले ही तुमने दो मिलियन का भुगतान कर दिया है गवर्नर के द्वारा मुझे दिलवाकर, लेकिन अभी भी शेष आठ मिलियन बचे हैं तुम्हें चुकाने। और हम देखते हैं सुनकर वह जंप लगाकर मुक्का बनाते हुए कहता है, तुम कमीने गधे, मैं तुम्हें इतनी आसानी से नहीं जाने दूंगा। और वो उस थैली को देख रहा होता है जहाँ गवर्नर के द्वारा उसे पैसे मिले होते हैं। और फिर वह अचानक शौक होते हुए कहता है, अरे यार मैं तो इसके बारे में पूछना ही भूल गया, मैंने तो अभी तक बेकसांग उस डाकू को जो पकड़ा था उसका इनाम तो लिया ही नहीं है, उसकी सर की कीमत को। और फिर हम देखते हुए पलटता है उसकी ओर और कहता है, मुझे मुझे इसके अलावा जिया के लिए नाश्ता भी तो खरीदना है। और हम देखते हैं उस तक उस चोर का पंच पहुंच रहा होता है। फिर हमें उसी माउंटेन वाले एरिया को दिखाया जाता है जहां पर किसी के चिल्लाने की सिर्फ आवाज़ें गूंज रही होती हैं। और इसी सीन के साथ यहाँ पर यह एपिसोड खत्म होता है। सो comment, लाइक, सब्सक्राइब और बताओ भाई यहाँ किसकी आवाज़ें गूंज रही हैं।